हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम का एग्जांपल नंबर 13 देखते हैं क्या है। Hanumappa and his wife Gangamma are busy making jaggery out of sugarcane juice. यहाँ पे क्या है, हनुमप्पा और उसकी वाइफ जो है गुड़ बना रहे हैं। गुड़ का तो आपको पता होगा, आपके एरिया में गुड़ को क्या कहते हैं आपको कमेंट करके मुझे बताना है, ठीक है, मुझे भी पता लगे कौन से एरिया में क्या खाया जाता है। वो क्या करे, शुगर केन जूस से, गन्ने के जूस से गुड़ बना रहे हैं। They have processed the sugarcane juice to make the molasses which is poured into molds in the shape of a frustum of a cone having a diameter of its two circular face as 30 cm and 35 cm। क्या कहा है उसने कि हनुमप्पा और गंगामा जो उसकी पत्नी है वो क्या कर रहे हैं, गुड़ बना रहे हैं। और जो शुगर केन से मोलेसिस जिसको हम बोलते हैं, जो आपने देखा होगा यूपी वगैरह में है, जो उत्तर प्रदेश में, हरियाणा पंजाब में जैसे मैं रहता हूं वहां पे कोल्लू बोला जाता है। तो उस गुड़ की क्या बनाई जाती है, एक पतली सी चाशनी बनाई जाती है, मतलब उसको मेल्ट कर दिया जाता है शुगर केन को बॉईल कर करके। उसको क्या करना है, इसके अंदर फर्स्टम शेप के अंदर फिल करना है, और फिल जिसमें करेंगे ना वैसे ही शेप की हमारी क्या बन जाता है, गुड़ बन जाता है। तो इस तरीके से बना रहे हैं। और इसकी डायमेंशन दे रखी है हमें 30 सेंटीमीटर और 35, मतलब ऊपर वाला जो फेस है इसका डायमीटर हमें दे रखा है 35 और नीचे वाले फेस का डायमीटर हमें दे रखा है 30 सेंटीमीटर। वर्टिकल हाइट दे रखी है इसकी कितनी है, 14 सेंटीमीटर। वर्टिकल हाइट मतलब सीधी हाइट, स्लांट हाइट नहीं गिवन है, ठीक है। If each centimetre cube of molasses has mass about 1.2 gram, अगर एक सेंटीमीटर क्यूब के अंदर 1.2 ग्राम मोलेसिस आता हो, मतलब गुड़ आता हो, find the mass of the molasses that can be poured into each mould. तो एक इस शेप के अंदर, एक माउल्ड के अंदर कितना गुड़ आ जाएगा वो हमने फाइंड आउट करना है, ठीक है। एक तरीके से हमें क्या निकालना है बच्चों, इसका पहले वॉल्यूम फाइंड आउट करना है। समझ में आ गई बात, बस यही काम करना है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले देखो हमें हाइट दे रखी है, हाइट क्या है 14 सेंटीमीटर। रेडियस कितना दे रखा है, R1 हमारा क्या है 35/2 हो जाएगा, क्योंकि ये तो डायमीटर दे रखा है, और R2 जो हो जाएगा बच्चों क्या हो जाएगा, 30/2 हो जाएगा। डिवाइड कर लो यहाँ पे, ये R1 is equal to क्या आ गया 17.5 सेंटीमीटर, और R2 जो आ गया वो आ गया मेरा 15 सेंटीमीटर। आ गई वैल्यू। अब निकालते हैं वॉल्यूम कि इसके अंदर कितना हमारा गुड़ आने वाला है। तो वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम फॉर्मूला क्या होता है, पिछले क्वेश्चन में हमने सीखा था 1/3 pi h into R1 square plus R2 square plus R1 R2।
R1 R2 value put करते हैं तो 1/3 इंटू पाई की वैल्यू क्या लेनी है 22/7 मल्टीप्लाई h की वैल्यू क्या है बच्चों 14 इंटू R1 square मतलब 17.5 का स्क्वायर प्लस में 15 का स्क्वायर प्लस में 17.5 मल्टीप्लाई बाय 15। समझ में आ गया, क्लियर है? तो देखते हैं क्या आता है यहाँ पे। 7 1 जा 7, 7 2 जा 14, 22 की 4 से मल्टीप्लाई 44/3 इंटू 17.5 का स्क्वायर करेंगे तो 17.5 की 17.5 से मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा 306.25 प्लस में 15 का स्क्वायर 225 होता है, प्लस में 15 की 17.5 से मल्टीप्लाई करेंगे, पॉइंट को अभी हटा लो, 15 5 जा हमारा क्या हो गया 75, तो ये आ गया 5, फिर आ जाएगा 2 और 2 6, तो ये आ गया 262.5। अब यहाँ पे इसकी कैलकुलेशन करते हैं, 44/3 इंटू, इनको ऐड कर लेते हैं एक बार, देखते हैं क्या आती है वीडियो पॉज करके। तो इनकी जो एडिशन आ गई वो आ गई 793.75। ठीक है, इसको 3 से डिवाइड करते हैं, 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, यहाँ पे हो गया हमारा 19, 3 6 जा 18, फिर हो गया 13, 3 4 जा 12, 17, तो हमारा 3 5 जा 15, 25 हो गया, तो 3 8 जा 24, 10 हो गया, 3 3 जा 9, तो 264.583 आ गया। इसकी मल्टीप्लाई करेंगे 44 से तो क्या आएगी देख लेते हैं रफ साइड करके एक बार। तो ये आ गई हमारे पास 11641 पॉइंट, यहां पे वैल्यू आई 65। ठीक है, अब यहां पे देखो 5 या 5 से बड़ी वैल्यू हो तो राउंड ऑफ करेंगे, आगे एक ऐड हो जाएगा, तो कितना हो गया ये 11641.7 सेंटीमीटर क्यूब, ये आ गया हमारा इसका वॉल्यूम। ठीक है, समझ में आ गई बात यहां पे। अब उसने क्या कहा है, 1 सेंटीमीटर क्यूब का जो वेट है वो 1.2 ग्राम है, तो इतने का कितना होगा? तो क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, 1.2 से इसकी मल्टीप्लाई कर देनी है और कुछ भी नहीं करना। तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो हमें गिवन है 1 centimetre cube molasses has weight या फिर मास कितना 1.2 ग्राम, और हमारी कैलकुलेशन क्या आई है, mass of molasses in mould, mould के अंदर कितना मास होगा वो क्या ऐसे निकलेगा, 341.7 multiply 1.2। एक सेंटीमीटर क्यूब का इतना ग्राम मास है तो इतने का कितना होगा, इसकी कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो मल्टीप्लीकेशन क्या आ जाएगी हमारी यहाँ पे 397 0.04 ग्राम, ये आ गई। अब इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करना है तो डिवाइड बाय क्या करेंगे, 1000 से इसको डिवाइड कर लेंगे। 3 जीरोज है तो पॉइंट हमारा 3 प्लेसेस शिफ्ट हो जाएगा, यहां आ जाएगा, तो कितना आ गया 13.97 kilogram. This is the answer. ठीक है, समझ में आ गया। तो एक माउल्ड के अंदर जो एक वो फ्रस्टम बनाया है उसके अंदर 13.97 किलोग्राम गुड़ आ जाएगा। इस तरीके से निकालना है। कोई भी दिक्कत किसी प्रकार की लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.